हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर तो इस उड़ो में मैं आपको उताने वाले हैं कि इन्फिनिक्स मोबाइल के ब्लुटूथ को कैसे रिसेट करें तो अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो उडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है तो हम सेटिंग्स पर चलते हैं यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर ब्लुटूथ का आप्शन है ब्लुटूथ वाले आप्शन पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहां से Bluetooth को चालू करना है तो यहां पर available device आपको show होंगे या फिर देखें यहां पर show नहीं कर रहे हैं ऐसी भी problem आती है चलिए हम इसका भी solution आपको बताते हैं तो यहां पर अगर show कर रहा है जो available device है या फिर जो pair है पहले से उन्हें आपको unpair कर देना है अब आपको इतना करने के बाद बैक आना है Bluetooth को बंद कर देते हैं बैक आते हैं Settings में चलते हैं फिर से फिर आपको आज आना है नीचे तो जैसे आप नीचे आएंगे जहां पर आपको एक option मिलेगा System Settings या Additional Settings नाम से जहां पर सभी आप रहते हैं तो दोस्तों आपको इस वाले option पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आना है तो सबसे नीचे option मिलेगा Backup and Reset का Backup and Reset वाले option पर क्लिक करना है फिर से आपको नीचे option मिलेगा रिशेट फोन का या रिशेट का तो इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर रिशेट नेटवर्क सेटिंग्स का एक आपशन मिलेगा और यहां पर लिखा हुए रिशेट वाइफाई ब्लुटूथ एंड मोबाइल नेटवर्क सेटिंग तो इस पर क्लिक करके देखे रिसेटिंग हो रहा है देखे हमारा इंटरनेट अपने आप आउन हो गया और बुल्तूत भी हमारा सही हो गया है रिसेट हो गया है अब बैक आना है अब दोस्तों आप चाहें तो सेटिंग में जाने के बाद उपर सर्च बर में क्लिक करके अगर रिसेट लिखेंगे तो यहाँ पर आपको option मिल जाएगा reset network setting का इस पर भी क्लिक करके आप यहाँ से आसानी से reset कर सकते हैं फिर इतना सब कुछ करने के बाद अपने mobile को एक बार switch off करके switch on करना है reboot या restart भी कर सकते हैं फिर आपकी problem 100% सही हो जाएगी तो आज पर बस इतना यूडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थेंक यू